jungle हमारा दोस्त है, ह्यूमन बीइंग हमारा मतलब ह्यूमन बीइंग का दोस्त है।
ह्यूमन बीइंग का।
उसको एक दोस्त की तरह समझो ना, कभी डर नहीं लगेगा। मेरे को jungle में कभी डर नहीं लगा है। अगर आप पहले से ही दिमाग में रख के जाओ कि jungle है, वहाँ पे शेर होता है, यहाँ पे शेर इतने आसानी से नहीं मिलते हैं। ऐसे कोई शेर इज नॉट दैट. कोई भी जानवर, they are less dangerous than human. हमारी जो कालिका माता है ना, लड़ाई करते वक्त हमारा नहीं वॉर क्राई, कालिका माता की जय। When you say Kalika माता की जय, फिर फिर ना we go for charge. It gives that energy into you. वो ना अंदर से ना अंदर ताकत आ जाती है, साथ में सिंक्रोनाइजेशन होता है। Got that? तो जो कालिका माता जो हम जिसको पूजा करते हैं हम मेरी रेजिमेंट में, वो हमारे अंदर ना संचार जाती है। मतलब it just gets into us when you are in the last लड़ाई करते हो।
दोस्तों, कर्नल जोशी एक और मिलिट्री लेजेंड है जो trs hindi पर हमें एक नहीं बल्कि दो ब्लॉकबस्टर एपिसोड्स देने वाले हैं। अगर आपने अक्षरधाम टेम्पल इंसिडेंट के बारे में सुना होगा तो उसमें जिन एनएसजी कमांडोज ने उस सिचुएशन को न्यूट्रलाइज किया, टेररिस्ट को उस सिचुएशन में मारा, उनमें शामिल थे कर्नल Tushar Joshi. पर उस इंसिडेंट को जानने से पहले ये वाले एपिसोड को पूरे तरह से देखिए, अब्जॉर्ब कीजिए, क्योंकि ये होती है भारत के स्पेशल फोर्सेस की ग्रेटनेस। एक बहुत ही बढ़िया special forces special colonel Joshi के साथ एंजॉय कीजिए। Colonel Tushar Joshi sir, trs hindi में आपका स्वागत है। कैसे हो सर?
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
आज कैसे हो?
वाह, आज का दिन बिल्कुल फर्स्ट क्लास एंड बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को यहाँ आके।
ओके। आ, हम लोग बहुत एक्साइटेड थे कर्नल जोशी को होस्ट करने के लिए, <laughs> पर आ, बहुत बेसिक सवाल से हम स्टार्ट करेंगे। कर्नल का मतलब क्या होता है? जो सिविलियंस हैं, आ, इस podcast पर बहुत कम कर्नल्स आए हैं, पर कर्नल बनने के बाद क्या होता है लाइफ में?
लेकिन कर्नल ये एक आर्मी की रैंक है और कर्नल का मतलब है जिम्मेदारी, जवाबदारी। ये वो रैंक है जहाँ पर आपको पूरी पावर दी जाती है, जहाँ पर आप अपने ट्रुप्स को कमांड करते हो, उनके वेलफेयर, उनके वेलबीइंग, उनकी ट्रेनिंग, उनकी Every every everything you are like उनके पिताजी की तरह हो आप।
बड़े भैया।
पिताजी, बड़े भाई नहीं पिताजी, मतलब ही हैज टू, उसको अपने बच्चों का उन्होंने ध्यान रखना है।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
सिर्फ इतना ही नहीं, सिर्फ हमारे ट्रूप्स नहीं, हमारे ट्रूप्स के जो फैमिलीज है वो भी, उनकी भी जिम्मेदारी पापा की होती है।
जी।
मतलब सो कर्नल एक जिम्मेदारी है, जो कमांड कर्नल से शुरू होती है।
हम्म। आपकी आपके टेन्योर की शुरुआत कब हुई थी सर?
अ, कहाँ की टेन्योर की?
आ, आ, जब सर्विसेज की tenure.
आर्मी की। Ninety two I joined academy और फिर ninety three December I got commission, तब से एंड और अभी thirty first August twenty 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 two को मैं सुपर एनुएट हुआ।
okay. हम्म। ओके। हाँ। उसका क्या मतलब है उस शब्द?
सुपर एनुएट मतलब you are completing your complete colour service, you are complete terms of engagement.
Sir जब हम बाहर थे और जब हमने वो शॉर्ट कॉन्वर्सेशन करी, आपने जंगल और झाड़ियों की बात करी। आ, सबसे मुश्किल जंगल या झाड़ी कौन सी थी?
नागालैंड,
नागालैंड। क्यों?
क्योंकि वहाँ पर वो एक इट्स बहुत थिक जंगल है, बहुत थिक जंगल है। सेकेंडली उसमें एक्चुअली रूट्स निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
थिक जंगल मतलब क्या?
थिक जनरल मतलब वहाँ पर it's all it always rains, हमेशा बारिश होती रहती है, जिसके कारण ना वहाँ पर जंगल इतना थिक हो जाता है, कांटीले झाड़ियाँ भी होती है, मतलब ऑल जनरल वहाँ पर you won't believe, वहाँ पे प्लांटेन्स है, वहाँ पे बनाना के जंगल है, बनाना के जंगल, और जंगली बनाना इतने थिक और वो दिखते नहीं है एक्चुअली, उसके बनाना के लीव्स भी बड़े बड़े होते हैं, तो उसमें ना ऑब्सक्योर हो जाता है, सामने का दिखता ही नहीं है कुछ।
हम्म। हम्म। <laughs> हाँ। हम्म।
और, और उसके अलावा भी मतलब इतने जंगल है, साथ में उस लीचेस, लीच होती है ना, वो बड़े तंग करते हैं, उसको जोंक, जोंक, जोंक कहते हैं।
हम्म हम्म हम्म। hindi में क्या कहते हैं लीच? ओके। हम्म।
वहाँ पे टाइगर लीचेस होते हैं, होते इतने से येलो एंड ब्लैक बैंड्स होते हैं उस पर, पीने के बाद वो इतने मोटे हो जाते, इतने बड़े, और कुछ पता नहीं लगता। We are, हम लोग जो कॉम्बैट ड्रेस में होते हैं, एंकलेट्स वगैरह पहनते हैं, वो कहाँ हम लोग पेट्रोलिंग के लिए जाते हैं, कहाँ से गिरते हैं, पेड़ से गिरते हैं, कहाँ कहाँ से घुस, एंड when you घर में आ, कमरे में आके अपने जब हम लोग चेंज करते हैं तो देखना सब लटके होते थे।
लटके होते हैं एक साथ।
एक कई जगह कहाँ से घुस जाते, इतने इतने होते हैं, दे गो इनसाइड, और फिर पी के इतने बड़े बड़े हो जाते हैं।
क्या फील होता है? दर्द फील होता है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। जब वो निकालते हैं, और उसको निकालने का भी तरीका है, उसको नमक लगा के निकालते हैं, या फिर सिगरेट का ना वो जहाँ पे फ्लेम, वो जो I mean जहाँ पर जलता हुआ भाग है, उसको थोड़ा पास में हीट से वो छोड़ देता है।
<laughs>
खींचना बेकार है, खींचने से वो it will pull out your skin also.
Okay.
इसलिए खींचना तो मतलब ही नहीं, वो बस आने के बाद ये हमारी ड्रिल शुरू हो जाती है, नमक डाल, सिगरेट का वो लगा, बट उसको थोड़ा सा पास में लाओ, इस तरह से होता है। एंड उसके बाद खुजली होती है, then we put some ointment वगैरह लगा देते हैं, ठीक है।
hmm. वेनम होता है क्या उनमें?
नहीं नहीं नहीं, just it's just of बस कुछ नहीं है वो, ऐसा कुछ भी नहीं है।
okay. ओ।
पर वो फिर देन फिर थोड़ी सी ऐसी थोड़ी सी इचीनेस हो जाती है, पर वो हो जाता है, ठीक हो जाता है, पर आदत भी हो जाती है।
हम्म। उन ज, उन उन जंगल में बाकी कौन से कौन से एनिमल होते हैं?
<laughs> स्नेक्स है, स्नेक्स है।
ओके।
इनफैक्ट मैंने तो अपने पोस्ट पे मैंने तो सांप पाल रखे थे। आई I am क्या बोलते हैं इंग्लिश में, स्नेक चार्मर बोलो या वो जो बोला, I I am I can catch snakes very easily, very easily.
<laughs> स्नेक चार्मर। okay, बचपन से कि?
No no no, I didn't know that I have got this flair. मैं ऐसी एक हमारे पोस्ट पे नागालैंड में ऐसा हुआ था, आई जस्ट हेल्ड इट, मतलब गया और पकड़ लिया ऐसा, जस्ट हेल्ड इट एंड लेके आया। And my guys were actually वो डर रहे थे, तो फिर मैं बोला ठहरो ठहरो मैं आता हूँ। आया जस्ट होल्ड। फिर मेरे, मेरे कमांडिंग ऑफिसर थे एक कर्नल बाजवा, उनके पास he is, he is another great guy, मतलब वो भी स्नेक वेक में, तो उन्होंने फिर देन ही एक्सप्लेन मी सांप कैसे, कैसे पॉइजनस कैसे आइडेंटिफाई करना, सेमी पॉइजनस क्या होता है, ये सब उन्होंने मेरे को वहाँ बताया।
हम्म।
बिकॉज उन्होंने देखा ये भी पकड़ने वाला है ये सांप।
कै, कैसे आइडेंटिफाई करते सर?
एक्चुअली उसके स्केल्स होते हैं, if the scales are complete that's a fully poisonous.
hmm. Okay, scales are complete मतलब?
नहीं जैसे ना जब बॉडी है इस-, इसकी तो कई कई के इतने ही होते हैं हाफ, और इसके पूरे होते हैं यहाँ से यहाँ तक।
पर आप आप हैंडल कैसे करते हो? जैसे कि आपने कहा कि फ्लेयर है आप में फॉर स्नेक हैंडलिंग।
मतलब I don't know, I don't have fear actually ना सांप पकड़ना इतना मुश्किल नहीं है, ये डर है जो लोगों को उसके पास आने से वो होता है।
हम्म। हम्म।
तो उसको तरीके हैं जो हमको सिखाया जाता है कि वाई स्टिक से उसके इस मुंह के ऊपर ऐसे पकड़ के रखो सो दैट हो जाएगा, फिर दूसरे लग-, ल-, लाठी से उसको पूंछ दबा के रखो जिससे ना मारे, फिर उसके बाद पैर रखे, फिर धीरे से उसके मुंह के पास, उसके फन के पास या जो वहाँ पे ऐसा पकड़ना, और उसका जो अंगूठा होता है उसके हेड के ऊपर, सो दैट इट देन उसको कर दो कुछ, बाकी तो पूंछ वगैरह में बॉडी में कोई जहर थोड़ी है।
<laughs> हम्म। <laughs> sir ये मैंने टीवी पे देखा है, पर मैं हमेशा ये सोचता था कि स्नेक ऐसे भी कर सकता है।
It is that, it is very simple. नहीं इसलिए तो यहाँ पकड़ते हैं, का होता है थोड़ा सा पीछे पकड़ो, it will go, it turn back.
ओके। उन, उन उनमें भी पावर होती है?
बहुत होती थोड़ी तो है।
होती है क्योंकि
अब ना अलग अलग, जैसे जो छोटे हैं वो देखो पावर से ज़्यादा उनमें वेनम होता है, we have to be careful about that बस।
आपको डसा है कभी
हाँ छोटे छोटे स्नाग वैसे हम क-, वो किया था, वो मेरे को जे एंड के में काटा था यहाँ पर, तो पता नहीं
वेनमस? <laughs> मतलब
पता नहीं, छोटा सा था वो, बोला अरे जैसे जैसे मैंने ऐसे पकड़ लिया, पकड़ लिया तो उसने डस दिया। वो कुछ नहीं, फिर ऐसा थोड़ा सा वो हुआ, उसको फिर वो कर दिया हमने, वो डेटॉल वेटॉल लगा के वो कर दिया, बस थोड़ा सा कट कुट कर दिया एंड बस ऐसे ऐसे करके खून निकाल दिया एंड पट्टी वट्टी बांध दी, खत्म।
बहुत बहुत सारे मिलिट्री वेटरन्स इस Podcast पर आए हैं और बहुत सारे लोगों ने कहा है कि कभी कभी इन घने जंगलों में सांप को खाना भी पड़ता है। That's true.
It's yes true in a sense. देखिए अभी तो थिंग्स आर बेटर, पहले क्या होता था एक्चुअली, अभी तो हमको राशन वेशन सब कुछ मिल जाता है। ये क्या है basically living off the land वाला टेक्निक है। अगर जंगल में आप फंस जाते हो, जिंदा तो रहना है, यू हैव टू सर्वाइव, कैसे जियोगे? तो आप लोगों को पता होना चाहिए क्या क्या खाने वाली चीज़ें हैं। तो snake is one of the this thing reptile जो तुम खा सकते हो।
ऐसी बहुत सारी चीजें होती है जिसे आप नहीं खा सकते जंगल में।
या सबसे पहले रूल है, जंगल का रूल है, एनीथिंग रेड उसको हाथ मत लगाओ, उसको खाओ मत।
जहर होता है?
We don't know. पर ये आ, ये बिल्कुल अंडरलाइन करने वाली बात है, जो भी लाल है which you don't know about it, अगर टमाटर का पेड़ है तो you will eat it, there is no problem. Lal cheese which you don't know, never touch it और never try to eat it, it's not edible.
Okay.
Then उसके बाद फिर मशरूम्स है, मशरूम्स है, there are mushrooms also which if you know about the mushrooms then it's okay, otherwise all mushrooms are again not edible. कुछ मशरूम्स पॉइजनस होते हैं। जे एंड के के साइड में एक गुच्छी होता है, गुच्छी you must have heard of, and it's very costly, बहुत महंगा होता है।
हम्म हम्म ji ji. हम्म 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 हम्म
I don't I can't I don't know the rate वगैरह, बट वेरी कॉस्टली।
हम्म हम्म हम्म।
वो गुच्छी तो वहाँ पर हमारे ऐसे जो पेड़ जो इसमें गिर जाते हैं, मतलब पड़े हुए पेड़ पे, तने पे, it's a parasite, it's parasite. वो भी मशरूम है एक तरह का,
वो इतनी एक्सपेंसिव क्यों है पर?
बिकॉज इतनी इजीली मिलती नहीं है। दे हैव टू एक्चुअली कहाँ पहाड़ों में, जे एंड के के पहाड़ों में, कुपवाड़ा के उसमें, शमशाबाड़ी रेंजेस में, वहाँ पे कहीं मिलता है, तो वहाँ वहाँ पे वहाँ पे कहीं वो होता है तो हम लोग पेट्रोलिंग वेट्रोलिंग भी देखते हैं, देखते हैं गुच्छी उच्छी पड़े वाला, तो हम ध्यान रख लेते हैं, अच्छा यहाँ है।
जहाँ मिलिट्री एक्चुअली एक्सप्लोर करती है।
फिर ऑपरेशन के बाद आते हैं, फिर देन भी आके उसको निकाल के ले आते हैं, उसकी सब्जी बनती है फर्स्ट क्लास।
हाँ उसका टेस्ट कैसा होगा?
ऐसे खाओ तो कुछ like any mushroom, it's just like any mushroom.
okay, पर कुछ तो अलग होगा क्योंकि इतनी ज्यादा एक्सपेंसिव।
उसको टू इट उसमें वो है, क्या बोलते हैं, विटामिन, उसके जो वो that is important.
Okay okay.
अभी मैं टोटल नॉन टेकी हूँ, मेरे को अभी ये नहीं, विटामिन होगा, प्रोटीन्स है, विटामिन है, अभी नॉर्मल भाषा में बोलो तो, but it has got nutritional value, nutritional value.
नहीं नहीं <laughs> hmm Sorry, मुझे जंगल के बारे में और ज़्यादा जानना है सर।
jungle तो आप पूछो, कोई प्रॉब्लम।
पहले तो मैं ये कहूँगा कि बहुत मज़ा आ रहा है आपसे बात करके, आप बहुत ज़्यादा ओपन कॉन्वर्सेशनलिस्ट हो।
अच्छा। <laughs>
पर uh, जंगलों के बारे में जेन्युइनली ज़्यादा जानना है, अ, जानवरों के बारे में ज़्यादा जानना है। आपको कभी शेर दिखे हैं, लेपर्ड दिखे हैं?
नो, लेपर्ड, लेपर्ड्स दिखते हैं, लेपर्ड्स दिखते हैं, लेपर्ड्स।
दिखते हैं पास से।
हाँ, हमने तो प्लास में, मतलब मैं और मेरा एक कमांडिंग ऑफिसर, एक बार हम जिप्सी में जा रहे थे, तो we were coming from tea garden के वहाँ से आ रहे थे, रास्ते में जंगल में बीच में लेपर्ड बैठा हुआ था, जो मराठी में यहाँ बिपटा बोल, बिपटा ऐसे बोलते हैं, वो लेपर्ड, बिल्कुल बिल्कुल, एंड ह्यूज बिपटा, ह्यूज लेपर्ड।
हम्म। ये कहाँ था sir?
That was in place called Hasimara, West Bengal.
Where?
I saw it in 2009, eight, nine, 2009 I believe.
okay.
ऐसे तो कई, फिर रानीखेत में I was posted there in Ranikhet in my training battalion, I was training battalion commander there. तो वहाँ पर मैं था, तो वहाँ पर तो हम लेपर्ड देखने के लिए रात में 12-1 बजे निकलते थे। बोले ऐसी रात में ना क्या करें, बोले चलो कार में निकलते थे and we could see leopards दिखते थे वहाँ।
हम्म। उनकी अग्रेशन होती है?
नो, दे आर सबसे शाय जानवर है, सबसे शाय जानवर है।
मतलब बिल्कुल नहीं। हम्म।
वो एक्चुअली आते हैं गांव में ना, इसके में, इसके लिए शीप मतलब अपने कैटल के लिए, because they are easy prey, इसके लिए भूख लगती है तो इधर आ जाते हैं, कुत्तों के कुत्ते या
hmm. hmm. और कुत्तों के लिए। हम्म। आम, आ, कोई ऐसा जानवर है जिससे डर लगता था जंगल में?
और जंगल हाथी। क्या होता है हाथी, वी वर इन हाशिमारा, तो वहाँ पर ना it is in the same belt, Siliguri belt, वहाँ पर हाथी बहुत है एंड दे वो इसमें जाते हैं, क्या हर्ड्स में जाते हैं, एंड वो उन डर मतलब ऐसा लगता है तुम दूर रहो ऐसा कुछ नहीं करेगा, बट इफ यू मतलब अननेसेसरली उसको फिंगर करने लगोगे तो इट विल <laughs> वो पीछे भी भागता है हाथी।
जी। हम्म।
सिलीगुड़ी में, सिलीगुड़ी में तो ऐसे केसेस हुए हैं कि हॉस्पिटल में घुसे हैं वहाँ पर।
हाँ।
तो एक हम लोग मूव हो रहे थे, we were moving और कंप्लीट यूनिट वाज मूविंग, तो एक जगह हम प्लॉन्ग हुए थे, तो वहाँ पर क्या हुआ, हम वहाँ पर इवनिंग टाइम पे we were sitting in the mess या किसी के घर पे वहाँ पे थे, हल्ला गुल्ला शुरू हो गया। The elephant had come into the camp, अंदर आके उसने हमारे जो किचन कुक हाउस था उसको धक्का मार मार के तोड़ा, अंदर से आटे की बोरी ले गया वो।
हम्म।
मतलब इस तरह से होता है, मतलब डर मतलब डर मतलब ऐसा होता है कि है ना, उसको क्या पता, और उसको ज़्यादा तुम हॉर्न बजाओ, ये बजाओ, थालियाँ बजाओ, जो कर उसको डिस्ट्रैक्ट करने को और पागल सा हो जाता है।
हम्म। हम्म।
So we have to be very careful with elephants.
Sir, जो सिविलियंस ये podcast सुन रहे हैं या जो आम जनता ये podcast सुन रही है, उन्हें ऐसी सब बातें सुनकर ना शायद डर फील हो रहा है।
हाँ
तो जब आप जंगल में एक्चुअली एक्सप्लोर कर रहे हो, माउंटेन्स में एक्सप्लोर कर रहे हो, डर जैसी कोई फीलिंग होती है
देखो ऐसा है, जंगल एक हमारा दोस्त है, सिंपल, जंगल हमारा दोस्त है, ह्यूमन बीइंग हमारा मतलब ह्यूमन बीइंग का दोस्त है, उसको एक दोस्त की तरह समझो ना, कभी डर नहीं लगेगा।
ह्यूमन बीइंग का?
मेरे को जंगल में कभी डर नहीं लगा है।
एक्चुअली कभी डर नहीं लगा। वहाँ पर कितना रिसोर्सेस है, दे हेल्प you out, हर चीज़ में हेल्प करता है। If you know about, if you have got knowledge है उसके बारे में तो बहुत हेल्प करता है। अगर आप पहले से ही दिमाग में रख के जाओ कि jungle है, वहाँ पे शेर होता है, यहाँ पे शेर इतने आसानी से नहीं मिलते हैं, ऐसे कोई शेर is not that कि है ना कहीं भी आसानी से आ गया, ऐसे शेर भी नहीं होते हैं। wild animals होते हैं, you have got wild boars होते हैं, फिर then leopards होते हैं, फिर सांप तो है ही, फिर जंगली बिल्ली, फिर इस तरह कैट फैमिलीज के कुछ वो मिलते हैं।
सांप।
एंड मतलब इस तरह के होते हैं which actually they don't harm you. जानवर क्यों हमला करता है? सिंपल, जमला, जानवर तब हमला करता है जब उसको लगता है कि उसके ऊपर खतरा है, मतलब उसके लाइफ को थ्रेट है, तब वो हमला करता है। अगर हम सांप अगर सामने से जा रहा है, वो थोड़ी तुमको देख के पलट के तुम्हारे पास आएगा, नो।
हम्म हम्म
अगर तुमने गलती से उसके, अब गलती हो या जानबूझ के हो, तुमने उसके पैर रख दिया तो उसके लिए वो खतरा है ना, तो पलट के डस सकता है।
हम्म। जितना मैं समझता हूँ jungle के बारे में, आपको बस अवेयरनेस के साथ एक्सप्लोर करना है।
अवेयरनेस के साथ। एंड एक सबसे पहले मैं वही बोल रहा हूँ ना, उसको दोस्त की नजर से देखो एंड जस्ट एंजॉय, जो ध्यान, बी कॉशियस, क्योंकि रास्ता पगडंडी होती है, छोटा सा फुट, फुट ट्रैक होता है, you have to be careful, you should know about jungle. कहीं एंट हिल्स होते हैं, कहीं कुछ होता है, तो देखो वहाँ पर लाइकली सांप हो सकते हैं। बारिश में स्नेक्स बाहर आ सकते हैं, क्योंकि एंट हिल में जनरली सांप रहता है, तो उसमें पानी भरने से सांप बाहर आ जाते हैं, है ना।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें you should know, ये सब पता होना चाहिए। और ये तो jungle जैसा कोई टेरेन नहीं है, सब कुछ मिलता है। पानी, पानी खत्म हो जाए तो कहाँ से मिलेगा?
हम्म।
पानी बैम्बू में होता है। बैम्बू नॉर्थ ईस्ट में, जंग-, नागालैंड में बैम्बू के jungle है। अरे बैम्बू को यूं काटो, उसको, उसके जो नॉट्स होते हैं उसे छेद करो, you will get water in it.
हाँ, हाँ।
हमारे survival के कई जगह ऐसा होता, होता भी है। दो मेरे साथ ऐसी कभी ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि वाटर कंटेंट होता था, संभाल के यूज़ करते थे। बट यस, ये लिविंग ऑफ द लैंड में हमको सिखाया जाता है कि बैम्बू को काटो, उसमें पानी होता है और शुद्ध पानी, pure water,
हम्म। टाइगर्स को लेके प्रोटोकॉल क्या होता है सर? मिलिट्री में क्या बताया जाता है कि अगर सामने एक टाइगर आ गया तो protocol?
leave it, let it go,
Okay.
let it go, don't disturb. Project tiger, save tiger, simple rule.
हम्म।
अगर देखो अगेन टाइगर ऑल्सो आपके ऊपर हमला नहीं करेगा वो, मैं वही कह रहा हूं। कोई जानवर, कोई भी जानवर They are less dangerous than human.
हम्म।
अपने फायदे के लिए कभी उसके अटैक नहीं करेगा।
हम्म।
अनलाइक ह्यूमन, हम अपने फायदे के लिए कुछ ना कुछ कोई ना कोई होता है, बट नॉट animals.
Um, मैं आपसे दो चीज़ों के बारे में पूछना चाहूँगा। पहले तो Animals में मेरा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, podcast के थ्रू मैंने बहुत ज़्यादा सीखा है अभी Animals के बारे में। मैंने ये जाना कि चिंपैंजी जो अफ्रीका में होता है वो थोड़े से क्रेजी Animals होते हैं, वो अटैक करने आ सकते हैं। एंड फॉर्चुनेटली इंडिया में नहीं है चिंपैंजीज। वो गोरिल्ला से ज़्यादा डेंजरस होते हैं। लोगों को लगता है कि गोरिल्ला डेंजरस है, पर चिंपैंजी ज़्यादा डेंजरस होते हैं। और चिंपैंजी एनिमल किंगडम के एक ऐसे एनिमल है जो ह्यूमंस के बहुत ज़्यादा करीबी कजिन है, मतलब जेनेटिकली हम लोग बहुत ज़्यादा सिमिलर होते हैं।
No, no, if I know about it, pigs, pigs are the one जैसे जेनेटिकली को नहीं, अब you can just Google it.
फिर
I, even I was surprised. I don't know.
Really? अच्छा
I don't know. मतलब ये, uh, you can, uh, cut, cut this thing out, लेकिन ना ये है pigs genetically we are, pigs are more closer to humans.
अच्छा, okay, Then chimpanzee?
Chimpanzee looks के कारण है, क्योंकि वो दो पैर पे खड़ा हो जाता है, he stands like this, he walks like this, बोला इसलिए just you can Google it and just find it out.
ओके, <laughs> तो
<laughs> You will be surprised.
आई ठीक है, let's
You, you, you just see it.
Okay okay, पर आई टेल यू मैं चिंपैंजी की बातें क्यों कर रहा हूँ सर।
हाँ, हाँ, हाँ,
चिंपैंजी बेसिकली छोटे होते हैं, मतलब फाइव फीट से ज़्यादा के नहीं होते।
हाँ।
छोटे होते, छोटे होते हैं तो उनको देख के ऐसा लगता है कि चलो इनमें शायद स्ट्रेंथ होगी नहीं, बट एक्चुअली उनका वेट एक ग्रोन मैन जितना होता है। मतलब मान लो आप एटी किलोज के हो, eighty kilos in four feet ten height बहुत डेंस मसल, अ, बन जाता है, और उस डेंस मसल की वजह से उनमें स्ट्रेंथ भी आती है। अ, और अब मान लो अगर आपके पास घर पे कुत्ते हैं और, अ, उस कुत्ते को आपने पपी से लेकर अडल्टहुड तक, अ, उसका सफ़र देखा है, अडल्टहुड में कुत्तों में भी पावर आ जाता है, Animals में बहुत पावर होता है। अ, ऐसे कोई एनिमल इंटरेक्शंस हुए हैं आपके लाइफ में जहाँ आपको एनिमल का कुछ पावर फील हुआ है?
हाँ, भालू,
okay
bear, we have to kill <laughs> भालू।
ओके
वो हमारे एक्चुअली एम्बुश में फंसा वो, एम्बुश में।
है
अब एक्चुअली हम, अ, ना ऑपरेशन में गए थे तो सरसराहट आई, तो भालू खड़ा हो जाता है, तो वो ऐसा लगा कि इन्फिल-, कोई, अ, infiltrators are, uh, about to this thing, तो हमने फायर किया जे एंड के, जे एंड के में, माउंटेनस में।
ये कहाँ था सर?
वो या
आ, भालू बहुत डेंजरस भी होते हैं।
बट मतलब एम्बुश के बीच में घुस गया मतलब?
नहीं, एम्बुश, हम एम्बुश ले करते हैं कि जो भी रूट्स होते हैं उस पर एम्बुश ले करते हैं। तो वहाँ पर हमको अब रात का समय है, हैं, थोड़ी सी चांद होता है या एम्बिएंट लाइट होता है, इसमें इतना पता नहीं लगता है, बट वो भी खड़ा होके चल रहा है तो ऐसा लगता है ना सरसरा झाड़ी में सरसरा। तो एंड और किसी का भी वहाँ से ऑपोजिट साइड से आने का कोई काम नहीं है, वहाँ से समवन इज एंटरिंग, ऐसे झाड़ी हिल रही है तो ऑब्वियसली उस तरफ फायर तो करेंगे।
Sir if it's okay with you, आप ये कहानी थोड़ी सुना सकते हो कि एग्जैक्टली हुआ क्या डिस्क्रिप्टिवली?
इसमें एक छोटा सा इंसिडेंट, इंसिडेंट है ना कि हम लोग एम्बुश में बैठे थे, अ, अ, तो वहाँ से मेरे जो रात में जनरली हम लोग बैठते हैं तो थोड़ा सा ईयर्स एंड आईज ओपन रहते हैं, तो सरसराहट से आवाज़ आई and they could see a head and this thing, झाड़ी ऐसे हिला हटाते हुए।
हाइट कितनी होती है भालू?
यार हाइट तो पाँच साढ़े पाँच फुट, पाँच साढ़े पाँच होगा बस।
ओके।
वहाँ पे फायर कर दिया, फायर कर दिया, आ करके आवाज़ आई एंड फेल डाउन।
हम्म।
तब पता लगा ये और कुछ था, बट वी डिडंट, अब उस वक्त गए नहीं, फिर सवेरे जाके देखा तो भालू मरा पड़ा था। तो ऐसा हुआ था।
हम्म।
वी फेल्ट बैड, बट क्या कर सकता था, इट्स, uh, हो गया।
हम्म।
<laughs>
क्योंकि आपकी खोज एक्चुअली दूसरे जानवर के लिए थी।
दूसरे जानवर के लिए थी,
हम्म। um, दूसरे जानवर के बारे में बातें करनी है, थोड़े टाइम में करते हैं uh, उस टॉपिक के बारे में बातें।
दूसरे जानवर की तो कहानी होनी चाहिए।
<laughs> um, इतने मजबूत सवाल पूछने के बाद मैं एक फीका सवाल पूछूंगा आपसे।
<laughs>
चिल करने के लिए मिलिट्री मैन क्या करते हैं? रिलैक्स करने के लिए, मतलब, अ, सर्विस के टाइम मान लो आप ऑपरेशन के लिए गए हो और ऑपरेशन शायद या तो खत्म हुआ है या तो
आए वापस, फर्स्ट क्लास ड्रिंक लगाते हैं, गाने गाते हैं, एंजॉय करते हैं विद ट्रुप्स।
<laughs>
सक्सेसफुल ऑपरेशन हुआ तो really have a ball. This how that is the source of entertainment.
okay Okay films विल्म्स YouTube.
Films, we have got, we have got in fact हमारे पास ज़्यादा स्टोरीज है फिल्म वालों से ज़्यादा।
<laughs> फेयर फेयर।
<laughs>
मुझे दो तरह के मिलिट्री वेट्स मिले, एक जिनको फिल्म्स अच्छे लगते हैं, एक जिनको फिल्म्स बुरे लगते हैं, स्पेशली वॉर फिल्म्स। आप कौन से कैटेगरी में हो?
मेरे को वॉर फिल्म्स बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, क्योंकि उसमें जो दिखाया जाता है ना, वो जो वो हजम नहीं होता।
क्यों? आप कोई बॉलीवुड फिल्म का रेफरेंस दे सकते हो जैसे कि बॉर्डर या एलओसी कार?
देखो, एलओसी वाज क्वाइट, अभी now this is my perception, हाँ, सबका अलग-अलग हो सकता है। एलओसी में काफ़ी कुछ हद तक ठीक बताया है ना, तो कुछ कुछ स्टोरी लाइंस वगैरह ठीक बताई। ऑफ कोर्स थोड़ा मसाला डालना पड़ता है मूवी के लिए, तो उसको छोड़कर स्टोरी लाइन एलओसी हाँ उनकी थी वो।
आप वो जेपी दत्ता वाली फिल्म के बारे में बात करो। ओके,
बॉर्डर ऑल्सो काफ़ी हद तक मतलब कई चीज़ें बता देते वो है। अरे कई ऐसे पिक्चर देखे हैं जिसमें रैंक कमांडो बताते हैं और ना वो अलग ही कुछ उनके रैंक्स अलग ही होते हैं और जो फॉर्म वो क्या कहते हैं उसको, shoulder titles are different which does not go with the commando thing.
मतलब अटेंशन टू डिटेल नहीं है उन।
Attention to detail नहीं है।
हम्म।
मूवी बनाते हैं वो it is like a depiction, बस फौजी दिखाना है तो हरी वर्दी, कुछ भी लैंड यार्ड पहना दो, कुछ भी अपने शोल्डर टाइटल्स लगा दो एंड कैरी ऑन, और जितने भर के तमगे पूरे लगवा दो। It is not that, it is not that.
hmm.
थोड़ी सी रियलिटी, थोड़ी रियलिस्टिक होना चाहिए। अब Prahaar movie, it was just 80, 85, 90% I can say it was close to reality.
मतलब
You know, Mr. Nana Patekar, I think he had gone to Belgaum and trained himself and then did it.
हम्म, वो सबसे बेस्ट हिंदी फिल्म है आर्मी रिलेटेड। ओके। um, जो आपने कहा कि रियलिटी नहीं दिखाई जाती है, आप उस रियलिटी को हाईलाइट कर सकते हो सर?
रियलिटी मतलब आई एम टॉकिंग ऑफ जो आर्मी को जिस तरह डिपिक्ट करना है वैसे नहीं। आर्मी को डिपिक्ट करने वाला army, army just not green uniform और कुछ भी पहना दो उसको कमांडो बोल दो, नहीं, या फिर कमांडो बना दो उसको ये कर दो एंड इट यस कमांडो। देखो कमांडो इज एन एटीट्यूड, उसको ज़रूरी नहीं है बल्कि होना चाहिए, ह्यूज होना चाहिए, गंजे बाल होना चाहिए, no. Commando is an attitude अंदर से जो एक्टर्स भी एक्ट कर रहे होते हैं ना, they should have that, they should act with that attitude, तो वो निकल के आएगा। लाइक प्रहार में कुछ भी नहीं था, he was normal in shirt pant में होता था। You don't require a uniform there to depict him as a commando, इसके एटीट्यूड से निकलता।
hmm. हम्म।
तो कमांडो इज एन एटीट्यूड।
हम्म। सॉरी मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ, पर मैंने देखा है कि बहुत सारे मिलिट्री वेट्स को उरी अच्छी नहीं लगी थी, उरी फिल्म। क्यों? क्योंकि विकी कौशल का करियर उस मूवी से बना और विकी कौशल को ऑन फेस वैल्यू देख के ऐसा लग, मतलब आम जनता को लगेगा कि he could be a commando. आपने देखी है उरी? एंड आपको नहीं लगा कि उन्होंने
देखिए देखो देखो उड़ी मूवी देखो, एवरी मूवी जितनी आर्मी की मूवीज बनी है, it has got some story behind.
Ji.
Like LOC बनी, बॉर्डर बनी 71 वॉर पे, ऐसे अलग ये बनी, वो उड़ी का जो एक्शन हुआ, मुझे नाउ ये मेरा अगेन मेरा परसेप्शन, मेरे को उड़ी इसलिए पसंद नहीं आई क्योंकि अगेन उसमें मसाला ज़्यादा डाला था। वो मूवी अभी now there were not many real things which were shown. Real तो दिखाएँगे नहीं, बट कुछ डिपिक्शन भी ठीक नहीं था। रियलिटी की जो डिपिक्शन होनी चाहिए वो भी ठीक नहीं था।
जी। हम्म।
चॉपर कहाँ से चॉपर, तो there are so many things which actually I can not say here, but, uh, but the देखो एक रियल रियलिटी होती है, रियल चीज़ें तो आप कई जगह दिखा नहीं सकते हो, बट रियलिटी की जो डिपिक्शन है वो तो तुम कर सकते हो।
Okay फिर
दैट
हम्म शेरशाह देखी आपने?
हाँ, again I like that movie.
क्यों?
एक तो it was quite close to my heart है ना that person, and दूसरा हम्म कारगिल की वजह से we had seen that guy and चलो अगेन दैट मूवी अभी नाउ वहाँ ऑपरेशन में एक्चुअली वहाँ पे क्या हुआ, how Captain Batra fought there, मतलब जो मूवी में दिखाया है उससे और जबरदस्त हुआ होगा।
कारगिल की वजह से। कारगिल की वजह से।
It is just the imagination of writer कि उसने क्या सोचा होगा, या उनके डैड से जो डैड उनके डैड जो मिस्टर बत्रा है उनसे कुछ फीडबैक लिया, उनके यूनिट से कुछ फीडबैक लिया होगा, तो इस तरह से जोड़ जाड़ के उन्होंने काफ़ी हद तक वो के बताया। Now I all I I can't say कि ना अभी now no one can say कि ऐसा ही हुआ होगा,
हम्म
इससे भी ज़्यादा उसने हीरोइज्म किया होगा उसने, don't नो।
आप उनसे मिले थे कैप्टन बत्रा से?
नहीं नहीं नहीं,
नहीं? ओके। um, सर आपका सर्विस 93 में स्टार्ट हुआ था।
या
If you don't mind me asking, आपको कारगिल वॉर याद है? मतलब जब आपने uh, पहली बार सुना कि ऐसा कुछ हो रहा है एलओसी पे, आप उस फेज के बारे में थोड़ा बता सकते हैं?
now firstly I just want to tell कि कारगिल वॉर में आई डिडंट टेक पार्ट, मतलब तब we were in north east side में थे, तो ऑल दोस यूनिट्स एंड जो भी हम फौज जो नॉर्थ की तरफ थी दे वर पुल्ड देयर, है ना, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट भी तो संभालना है ना, तो we can't keep our fronts open, we can't keep that.
जी।
तो हम लोग तो we didn't move out from there, we moved but we were told to halt there, कि इट वाज जस्ट मूव के ना अगर जरूरत पड़ी तो types, but we were not moved, तो I was not there. However I was following, मैं उसको फॉलो कर रहा था। इनफैक्ट उसके एक एक पेपर की कटिंग रोज की मेरे पास है।
एक फौजी के दिल में क्या होता है ऐसे सिचुएशन में? क्योंकि मुझे डेफिनेटली ये पता है कि हर फौजी के दिल में अग्रेशन होती है और वो होनी ही चाहिए।
व्हेन सबसे पहले कैप्टन कालिया का जब हमने सुना था, उसके हिज आईज वर गॉज्ड, मुंह काट दिया, नाक काट दिया, ये वो, तब ना it was a तब तो मतलब दैट, क्या कहते हैं उसको, अभी मेरे को पूछो ना तो मतलब ऐसा लग रहा था कि कब हाथ आए और कब मारूं मैं उनको। मतलब सिर्फ मैं ही नहीं, <laughs> एनी फौजी ऑफ indian army. वो पहले जो हमारे छः का पेट्रोल गया था एंड उसमें ऑफिसर और उसके गया, और उसको ढूँढने के लिए एक और ऑफिसर गया था, आई थिंक नाम मैं भूल रहा हूँ, वो गया, फिर उसने उनकी बॉडी कहीं देखी, वो मतलब हालत बहुत, तब that was the start of Kargil actually जो शेपर्ड ने बताया था।
जी।
एंड then shepherd के बोलने पर फिर then this patrol party was sent, they were ambushed. और फिर जब उन्होंने एक्चुअली uh, जो उन्होंने उसको पकड़ा, तो देखो अगर पकड़ा तो he is a prisoners of war, P W होता, but then P P W के साथ ऐसे नहीं बर्ताव होता है as per convention. Geneva convention है, जिनेवा कन्वेंशन के हिसाब से ऐसा नहीं होता है। बट दे, अभी खैर मैं गाली नहीं दे सकता, लेकिन they is not <laughs> For this bastards ना, they they didn't follow that and सब मारने का मन करता था।
आप दे सकते हो sir.
एनीवे,
um, जिन लोगों का जन्म 99 के बाद हुआ है उन लोगों को, आपकी डॉटर भी वैसे यहाँ बैठी है, आई थिंक उनका जन्म 99 के बाद हुआ है,
हाँ हाँ हाँ, 2001, या
2001, जेन जी जिसे कहते हैं, जेन जी को क्या जानना चाहिए कारगिल वॉर के बारे में?
जेन जी कारगिल वॉर के बारे में।
और मैं इसलिए ये पूछ रहा हूँ क्योंकि मैं ओल्ड वर्ल्ड मीडिया यानी कि न्यूज़ चैनल्स, टेलीविजन, यहाँ तक मूवीज़ को भी ट्रस्ट नहीं करता, पर एक फौजी को ट्रस्ट करता हूँ।
हाँ,
एज अ फौजी आप क्या कहना चाहोगे जेन जी को कारगिल वॉर के बारे में? क्योंकि मुझे याद है, मुझे याद है कि हम टीवी पे क्या देखते थे, रिपोर्ट्स आते थे, पूरा देश फॉलो कर रहा था कारगिल वॉर को, पर जेन जी ने शायद अपनी लाइफ में वॉर देखी नहीं है।
जेन जी को मैं यही बोलना चाहता हूँ कि हमारे देश में इतनी ताकत है ना, कोई छू नहीं सकता, किसी की हिम्मत नहीं। इतनी लड़ाइयाँ हो गई, कोई भी लड़ाई हम हारे नहीं है, अच्छी तरह से मारा है उनको, ठीक है। और हम हमेशा है ना एज अ फ्रेंड, हमेशा हमने हाथ आगे बढ़ाया है, हमेशा दोस्ती का हाथ पहले हमने बढ़ाया। हम, हम वो नहीं है, हम रिएक्टिव फोर्स है। We, we don't go for offensive. किसी भी लड़ाई में हम कभी नहीं, हमने इनिशिएट नहीं किया है, हमने हमेशा रिएक्ट किया है, ठीक है। हमेशा हमने दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया है और उसी हाथ को उन्होंने काटा है। हमने ये बोला और फिर हमने उसका जवाब ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया है कि फिर हमारे एडवर्सरीज की हालत देख ली अभी कैसी है।
तो जेंजी को हम यही बोलना चाहता हूँ कि have faith in our this thing, nothing will go wrong. जब तक अपनी indian army मजबूत है, नथिंग विल गो रॉन्ग। ऐसे skirmishes, in fact Kargil I don't call it as a war, it's a skirmish of larger scale.
फर्क क्या होता है?
Skirmish मतलब छोटी छोटी लड़ाई है। War is full fledged. Had it been a war, it would have been opened in all fronts. जैसे 71 वॉर था, it was a war.
हाँ जी।
Kargil war भी बोलते हैं। यस, कुछ फ्रंट्स खुल गए थे, लाइक, uh, नेवी भी एक्शन में आ गई थी, एयरफोर्स तो थी एक्शन, मतलब all three services they were in action, but अपना ईस्टर्न फ्रंट वाज शांत। इसमें क्या था, 71 वॉर में तो all three fronts were open.
हम्म।
तो यही मैं बताना चाहता हूँ कि war is not good for any country, पर अगर हुआ तो उसका मुंह तोड़ जवाब मिलेगा, सिंपल।
स्नो में ऑपरेशंस किए?
हाँ की है।
आ, जिन लोगों ने कभी लाइफ में बर्फ देखी नहीं है, बहुत स्लिपरी होती है, बहुत ज़्यादा स्लिपरी होती है, मतलब आप चल भी नहीं सकते।
वाह।
आई एम श्योर कि आपके बूट से थोड़ी मदद तो हो जाएगी, बट
नहीं नहीं, देखो ऐसा होता है, अगेन स्नो का मैं बता दूं, जब स्नो पड़ी रहती है, फ्रेश स्नो होती है जब, तब then it is not difficult, slip वगैरह नहीं होते, पर यस थोड़ा ट्रजिंग करना पड़ता है, थोड़ा सा धीरे धीरे ऐसा करना पड़ता है, क्योंकि हम जहाँ पे थे वहाँ दस दस बारह बारह फुट बर्फ पड़ती थी, तो वी हैव टू मतलब तब पाँव उठा के जालने में थोड़ा टाइम लगता है। पर जब वो हवा विंड फैक्टर से, जब विंड के कारण जब वो ऊपर का <laughs> हार्ड हो जाता है, देन इट इज़ डिफिकल्ट, मतलब चलना स्लिप होता है। Then we have got those products होते हैं, प्रोडक्ट खोद खोद के हम तोड़ते तोड़ते या इसको सॉफ्ट करके ऊपर का क्रस्ट तोड़ के ऐसे चलते हैं। शूज़ वगैरह होते हैं कुछ विथ स्पाइक्स, तो वो होते हैं, तो इस तरह से अलग अलग। और बीटन पाथ होता है तो उसके ऊपर हम, हम उसी को ही, हम उसी को यूज़ करते हैं, unnecessarily we don't venture left right.
हम्म। और ठंड?
ठंड तो बट वी आर इक्विप्ड, ऐसा तो कोई प्रॉब्लम, ठंड तो होती है। स्नो में ठंड होती है बिकॉज ऑफ विंड, अदरवाइज ऐसे स्नोफॉल होता है। इनफैक्ट जब स्नोफॉल होता है तो गर्मी होती है, पसीना आने लगता है, पसीना आने लगता है।
धूप की वजह से। हम्म।
यू विल सी ना पसीना, हम वैसे कोट काट पहनते हैं और उसके बाद ना पसीना आने लगता है, इफ यू सी।
यानी कि इसका लॉजिक ये है कि धूप, अ, बर्फ पे पड़ती है और फिर रिफ्लेक्ट होती है आप पे।
एक तो वो है नहीं, वैसी दैट वो हो जाता है, क्या बोलते हैं, सल्ट्री टाइप हो जाता है, मतलब इट इज लाइक बादल बहुत हो जाते हैं और बारिश नहीं हो रही है, तो कैसे दैट सल्ट्री फील उस टाइप का कुछ होता है।
ओके। हम्म।
एंड, uh, बड़ा पसीना भी आता है उसमें।
सब,
पर जब हवा चलने लगती है, जब बर्फ के ऊपर से हवा चलने लगती है, देन विंड फैक्टर जो होता है वो ठंडा होती है।
सबसे ज्यादा ठंड लाइफ में कब फील हुई है सर?
वही मैंने जब वो ऊपर थे, जे एंड के में थे तब temperature goes down to minus ten, minus fifteen, बहुत लो हो जाता है टेम्परेचर वहाँ पर, खास कर नाइट।
क्या फील होता है माइनस फिफ्टीन पे?
कुछ भी फील नहीं होता है, लाइक सिंपल, यू आर सब कुछ पहना हुआ है, थर्मल्स पहने हुए हैं, ऊपर से जैकेट पहना हुआ है, ऊपर से हमारे पास जैकेट्स होते हैं, army is that way quite well equipped, सब कुछ होता है। तो वो ज़ीरो हो या माइनस फिफ्टीन हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है ना। और वहाँ पे रहते रहते बेसिकली हाई एल्टीट्यूड में क्या होता है, प्रॉब्लम इज ऑफ ऑक्सीजन, पर बॉडी भी तो एक्लेमेटाइज हो जाती है, इतने दिन रह रह कर बॉडी एक्लेमेटाइज हो जाती है, your heart works on that, थोड़े से ऑक्सीजन में काम हो जाता है, तो बॉडी एक्लेमेटाइज हो जाती है।
ये जो ऑक्सीजन फैक्टर के बारे में आपने बात करी, बहुत कम लोग समझते हैं कि कम ऑक्सीजन की वजह से क्या होता है। कुछ लोग लद्दाख गए हैं, वो थोड़ा सा ऑल्टीट्यूड सिकनेस फील होता है, पर एक्चुअली अगर ऑक्सीजन, अगर हवा पतली हो गई तो हेलुसिनेशंस भी हो सकते हैं, जैसे कि मुन्ना भाई में दिखाया गया केमिकल लोचा।
या there is a this thing ailment called HAPO, high altitude pulmonary oedema.
हम्म, जहां आपके बॉडी में शायद पानी भर जाता।
Oxygen level कम हो जाता है, ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है because of high altitude, heavy breathlessness हो जाती है, हेवी ब्रीदिंग हो जाती है, तो दैट इज, और उसमें फिर हेलोसिनेशन वगैरह ये सब कुछ होता है।
हम्म,
बस नहीं,
आपके साथ हुआ? आपके साथ कभी भी ऐसी हेलुसिनेशन वाली एक्सपीरियंस हुई है ऑपरेशंस में?
नहीं,
ओके, ये मैं हर podcast में पूछने लगा हूँ, इसलिए पूछ रहा हूँ।
नहीं, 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 मतलब नहीं हुई है। एक देखो सिंपल, देखो if you are physically fit, if you have done your acclimatization, acclimatization is a very important part in when we go posted that side. Acclimatization ढंग से करो, योर बॉडी गेट्स, मतलब body gets suitable for that particular depleted oxygen, ठंड वगैरह ना, उससे तुम्हारी बॉडी सेट हो जाती है।
हम्म,
इफ ये बेसिक चीज़ें फौज की सिंपल चीज़ें हैं, इफ यू फॉलो दैट कभी प्रॉब्लम नहीं आती है। वो तब जब शॉर्टकट मारते हैं ना, तब प्रॉब्लम आती है। यू गो रेगुलरली मेडिकल के लिए जाओ, बोले मेडिकल के जाता नहीं मेरे को क्या हुआ है, नहीं, you don't know inside क्या हो रहा है।
हम्म,
तो जो फौज का हुक्म है, जो, जो सिस्टम बनाया, कुछ सोच समझ के बनाया हमारे ब-, बड़े बुजुर्गों ने, हैं, तो फॉलो दैट। मेडिकल हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने कुछ सोच समझ के एक्सपीरियंस या जो भी है उन्होंने कुछ बनाया है, कुछ एस ओ पीज बनाई है, जस्ट फॉलो करो उसको, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
हम्म।
अब डेली के मॉर्निंग फिजिकल वहाँ के हिसाब से जितनी फिजिकल करना है उतना करो, कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी लाइफ।
इसलिए मेरे को इसलिए नहीं। और दूसरा मेंटली स्ट्रांग रहो। आधे टाइम पे अगर सोचोगे ना साला मेरे को ये हो रहा है, मेरे को कुछ हो रहा है, मेरे को कुछ हो रहा है, मेरे को कुछ हो रहा है, तो साला you start feeling, वो हेलुसिनेशन वहाँ शुरू हो जाता है। तो बैलेंस रखना है अपने आप।
आपको कभी भूत या एलियन दिखे हैं?
मैं, मैं तो सोच रहा हूँ कोई भूत दिखे, मैं एक्चुअली मेरे को कोई भूत बात कभी तक कोई नहीं दिखा ना।
<laughs> आप विश्वास करते हो भूतों में? नहीं? कुछ ऐसे अजीब फील हुआ है जंगल में, माउंटेन्स में?
नहीं नहीं, जैसे पर एक होता है लाइक मेरे fellow army guys they know, अभी मैं बताऊंगा तो they will relate what I am saying. जैसे हमारे ऊपर वहाँ पर ना एक पीर बाबा करके होते हैं,
हम्म, मतलब?
कोई बताते, कोई पुराने सेंट्स ने वहाँ पर कोई क्या बोलते हैं उसको, समाधि ली होती है और समथिंग समथिंग सेंट, तो वहाँ पर दे मानते हैं पीर बाबा करके, और एवरी थर्सडे ट्यूसडे वहाँ पर उसके फूल चढ़ाते हैं, irrespective of any religious faith, कुछ बोले, पर वहाँ पर उसको फूल चढ़ाना, चादर चढ़ाना, एंड that they do.
जी।
उस वक्त कोई ऐसा मीट नहीं खाना, नॉन वेज नहीं खाना एंड ऑल that ना, तो ये चीज़ें होती है। तो we follow what our troops follow, officers follow what their troops follow as far as this faith is concern. ठीक है, I am from Kumaon regiment, I commanded my unit, I got commission in 21 Kumaon and commanded my own unit. और, uh, तो मेरे जो ट्रूप्स है उनकी जो फेथ है we follow that.
जो क्या थी सर? म-, क्या फेथ थी?
Like our troops they, they pray Kalika Mata, Kali Mata, Kalika Mata है ना, और Bajrang Bali also, because 50% are from Ahir, Rajasthan, UP and, uh, Haryana belt.
Kali माँ।
तो हम वो भी फॉलो करते हैं, ये भी फॉलो करते हैं। तो वहां पर जैसे उस टेरेन में जाते हैं तो उस टेरेन में जाने वाले जितने भी फ-, अ, फौजी हैं दे फॉलो that पीर बाबा वाला। ऐसे ही नॉर्थ ईस्ट इस सिक्किम की तरफ ना एक हरभजन बाबा है। It is said like Harbhajan Baba एक पुराने फौजी हैं, I think from Sikh regiment और I think Sikh regiment, I think Punjab regiment और सम, आई फॉरगेटिंग। एनीवे, तो ही died in an operation, patrol जा रहे थे तब वो स्लिप होके गॉर्ज में गिरे। It is said, the story is goes that way कि उसके जो बैचमेट्स थे, वो सिपाही थे, उसके जो बैचमेट था जो ना, जो उनकी सब बॉडी वीडी उनके ढूंढने लगे, पेट्रोल पार्टी कहाँ गई, वो लोग मिला नहीं।
ऐसे कहते हैं, I am just telling you, जो वहाँ पे वहाँ की बिलीफ है कि वो उनके सपने में आया उसके बैचमेट के, उसने बताया कि मेरी बॉडी फलाने फलाने जगह गई, जगह पड़ी है, उसको उठाओ और इस एक पर्टिकुलर जगह पे, जैसे सिक्किम के आगे एक प्लेस है आगे, तो वहाँ पर आप मेरे समाधि बनाइए और वहाँ पे मेरी पूजा करिए, मेरी बॉडी यहाँ पड़ी है।
Sure.
एंड नेक्स्ट डे उसने बताया होगा commanding officer, they went down, body वहाँ मिली, लेके आए और वहाँ पर उनकी समाधि बनाई। And Harbhajan Baba, now it is way back, बहुत पुरानी बात है नाउ, और कहते हैं वो हरभजन बाबा का प्रमोशन भी होता था, राइट, इट इज बिलीव, वो पर्टिकुलर यूनिट ना उसका प्रमोशन भी होता था, प्रमोशन होता था उसकी, he used to go on leave also, छुट्टी पे भी जाते हैं, उनका वारंट रिजर्वेशन होता था उसके साथ, उनका एक, एक बडी का उसके साथ में है, वो जाता था।
हाँ, हाँ। जी।
एंड उनकी ये खासियत थी, अगर कोई सेंट्री, सेंट्री पोस्ट पे अगर कोई, कोई ऐसे डुलकी ले रहा है या सो गया है तो उसको आके थप्पड़ मारता था कि जगा रहे टाइप ना।
हम्म। हाँ,
और that is what troops have to, मतलब बताया वहाँ के ना कि ना यहाँ पे जिसने मार खाया उसने मार खाया, तो ऐसे कि ना ऐसे।
हम्म।
Now whether to believe it और नॉट, तो ऐसा तो कभी हुआ नहीं, मतलब हुआ नहीं, मतलब आई कांट से, बट ऐसा हुआ भी होगा, बट दिस हमने, मैंने तो ऐसे नहीं देखा, पर वहाँ की ऐसी कहानियाँ हैं कि हरभजन बाबा अगर कोई सेंट्री सोता है तो उसको थप्पड़ मारता है खींच के कि आज सो मत, ऐसे है ना, जस्ट टू कीप
हाँ, हम्म।
एक तरह से, आई डोंट नो कि उनको थोड़ा सा वो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए ऐसा बोलते हों,
हम्म।
हो सकता है, but yes these are the क्या फोकलोर बोलते हैं या क्या कहते हैं, मतलब।
सर आपने अभी जस्ट काली माँ की बात करी, आम, थोड़ा अजीब सवाल है बट ये मैं जेन्युइनली सोच रहा हूँ, कभी कॉम्बैट के दौरान आपका दिमाग भगवान की तरफ जाता है या, क्योंकि one thing I have understood about combat is एक फ्लो स्टेट में होता है कॉम्बैट, क्योंकि आपने इतनी ट्रेनिंग कर रखी है, वो वेपन भी आपके बॉडी का एक हिस्सा बन चुका है तब तक, तो जो आप वेपन के साथ कर रहे हो एक्चुअली आपके हाथ नहीं कर रहे, आपका दिल और आपका दिमाग कर रहा है। आई वोंट इवन से आपका दिमाग, शायद आपका दिल ही कर रहा है। कॉम्बैट के दौरान भगवान की ओर आपका दिल चले जाता है।
नाउ सबसे पहले मैं उसका बताऊंगा वेपन। वेपन एक्चुअल में it forms a part of our body. हम जब इसके लिए फील्ड में होते हैं ना, हथियार हमारे बगल में होता है, It has to be taken care like your own अर्धांगिनी।
हाँ
<laughs> मतलब she is yours, that weapon is yours. और वेपन का तुम जितना ध्यान रखोगे वेपन तुम्हारा उतना ही ध्यान रखेगी। उसकी साफ सफाई, मेंटेनेंस, ये वो। Now coming to the next this thing, जो हमारी जो कालिका माता है ना, लड़ाई करते वक्त हमारा ना एक वॉर क्राई है, कालिका माता की जय। When you say Kalika माता की जय, फिर, फिर ना we go for charge. It gives that energy into you. वो ना अंदर से ना अंदर ताकत आ जाती है, साथ में सिंक्रोनाइजेशन होता है। Got that? तो जो कालिका माता जो हम जिसको पूजा करते हैं हम मेरी रेजिमेंट में, वो हमारे अंदर ना संचार जाती है। मतलब it just gets into us when you are in the last लड़ाई करते हो।
वही फ्लो स्टेट या जो
You can whatever you say flow state और जस्ट से
माता चढ़ गई in a positive way.
in a positive, that everything comes into it, that पूरी पावर आ जाती है। And whether believe it or not, but that ना you get that extra power with that shout.
hmm.
इसलिए हर एक रेजिमेंट का अपना अपना वॉर क्राई है, where they go with that strength.
काली माँ के बारे में आपने समझा गया है इन एक्सपीरियंसेस के थ्रू, क्योंकि आई एम सॉरी कि आई एम सेइंग दिस, पर ये भी इन अ वे थोड़े स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस होते हैं। कॉम्बैट एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस होता है अकॉर्डिंग टू मी।
नहीं, एक्चुअली होता होगा। एक्चुअली देखो ऐसा होता है, <clears throat> व्हाट इज फेथ? किसी एक के ऊपर आपने विश्वास करना। तो हमारे इसमें जैसे कालिका माता है, we have faith in हर। कोई भी कहेगा मतलब बस कालिका माता हमारा सब कुछ ठीक करेगी। It's just it's a faith, and faith is the thing जो हम सबको बाइंड करती है। Now you are from my my unit, he is from my unit, he is from my unit, yeah all of my unit. हमारा कॉमन क्या है? कालिका माँ। गिविंग वन एग्जाम्पल, कोई नहीं बच्चों सब कुछ ठीक होगा, कालिका माता के ऊपर विश्वास दो, कालिका माता की जय, कालिका माता की जय, कालिका माता की। एंड जो भी ऑपरेशंस के लिए जाते, जब भी हम कहीं इसके लिए जाते हैं, दैट हम वी हम यलगार करते, मतलब that with that we do और यलगार, मतलब ना शुरुआत करते हैं हर चीज उस चीज से, कालिका माता की जय से हम शुरुआत करते हैं। So that is the faith जो है।
हमने 400 podcast किए, आप one of the most joyous people हो।
आई I have got habit of being happy. कल कुछ भी हो I will find out some ray उसमें ना खुश रहने के लिए। एंड I tell everyone, यार खुश रहना सीखो यार, दुखी किस बात का, क्या क्या है, क्या लेके आया था, क्या लेके जाएगा, what is there, what is there. अगर ना ठंड लगती है ना, आई जब ठंड लगती है और तुमको बोला है यार तेरे पास गर्म पानी नहीं है, ठंडे पानी से नहाना है, but you have to take bath, open yourself, लो मग में ठंडा पानी ऊपर डालो, ओह what a freshening, क्या पानी है, फर्स्ट क्लास, बिल्कुल मस्त है, ठंड नहीं लगेगी। अगर वही तुम ना करके ना ऐसे लो यूं कर रहे हैं, फिर ऐसे डालते हो कि यहीं डाल रहे हो पानी, <laughs> you not put, है डालो ऊपर, माह का क्या एंजॉइंग, ठंड कम लगेगी, एक्सपीरियंस it. Academy में हमारे यहाँ एक मसूरी नाइट करके एक सेशन होता था, सीनियर्स हमारे, it is ongoing हमारे सेशंस होते हैं, कई podcast में कई लोगों ने बताया होगा सेशंस आए एकेडमी के सेशंस के बारे में। वहाँ पे एक मसूरी नाइट करके होता था और दिसंबर के महीने में ना देहरादून is chill, और ना देर हमारे एकेडमी से ना मसूरी के लाइट्स दिखते थे, मसूरी नाइट बोलते थे। तो ऑल फर्स्ट टर्मर्स सेकंड जो जूनियर टर्मर्स ना उनको आते थे बाल, they, they find any reason और no reason to screw the juniors, basically to make them mentally tough, it's part of training only. तो उसको बोलता okay look guys, look at the light, वहाँ के अपना पूरे कपड़े निकाले हुए नंगे, और वहाँ पे सिंटेक्स टैंक, ठंडा पानी, पानी, okay count how many lights, और मग डालते रहो, चिल, ठंडा पानी, दिसंबर का महीना। तो ये वो है, हाँ, तो हमने ऐसे, अरे क्या मजा आ रहा है यार, क्या मजा आ रहा है, वो सीनियर को भी छेड़ने के लिए ना, क्या, क्या मजा आ रहा है, क्या मजा आ रहा है, हाँ, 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 अच्छा तेरे को मजा आ रहा है, ओके स्टार्ट रोलिंग <laughs> that, that अपने आप ना that, uh, gets into the blood.
<laughs>
तो वो ना खुश रहने का ना, हैप-, हैप्पी रहने की हैबिट होनी चाहिए, बस वो हैबिट इनकलकेट कर लो, लाइफ में कभी प्रॉब्लम ही नहीं आएगी।
हम्म। <laughs> कर्नल जोशी सर, अम, ये इकलौता एपिसोड अभी काफ़ी ज़्यादा हैवी हो चुका है। अम, हर podcast के पहले हम बहुत रिसर्च करते हैं हमारे गेस्ट के ऊपर, और जो मेन बातें आपसे करनी है वो अगले podcast में करेंगे। I feel कि ऑडियंस मेंबर्स को अगर इस podcast में एंजॉयमेंट फील हुई है तो they will be surprised and shocked at what they feel in the next podcast.
सो इस एपिसोड के लिए thank you sir, but excited to talk to you about the next one.
Same here,
Thank you sir, appreciate.
my pleasure.
Thank you sir, salute you and thank you for your service. तो दोस्तों ये था आज का मिलिट्री स्पेशल एपिसोड। ये एपिसोड थोड़ा सा चिल था, अगला एपिसोड थोड़ा सा इंटेंस होगा। आ, मैं ये डेफिनेटली चाहूँगा कि आप वो सीक्वल एपिसोड अच्छे से देखें। और जब मिलिट्री एपिसोड्स की बात कर रहे हैं तो मैं ये भी कहना चाहूँगा कि इन एपिसोड्स को देखना, इन एपिसोड से सीखना और इन एपिसोड्स को शेयर करना मेरे अनुसार हर भारतीय का कर्तव्य होना चाहिए। हमारी मिलिट्री की जो कहानी है, जो माइंडसेट है, जो इंस्पिरेशन उनसे मिलती है और कहीं से नहीं मिल सकती, ये है trs hindi के मिलिट्री एपिसोड्स का कर्तव्य। Thank you for listening in. Sequel episode colonel Joshi के साथ मिस ना कीजिए।